कद्दू को हम सभी जानते हैं, इसे हम सब्जी के रूप में स्वाद लेकर खाते हैं। पके कद्दू के अंदर बहुत से बीज पाए जाते हैं। हम में से बहुत से लोग इन्हें कूड़ेदान में डाल देते हैं, पर क्या आपको पता है इसके कितने फ़ायदे हो सकते हैं? Friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ कद्दू के बीज खाने के 10 बड़े फ़ायदों के बारे में और इसमें कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। वीडियो के लास्ट में हम बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा फॉलो करें जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos and bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। फ्रेंड्स, आइए सबसे पहले जान लेते हैं कद्दू के बीज में ऐसे कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। कद्दू के बीज में मैंगनीज, मैग्नीशियम, फास्फोरस, तांबा, जस्ता, आयरन, ट्रिप्टोफैन और प्रोटीन के साथ साथ vitamin E, vitamin K, vitamin C और विटामिन बी पाए जाते हैं। इसमें अच्छी गुणवत्ता वाला प्रोटीन और आवश्यक फैटी एसिड भी पाया जाता है। इसके अलावा फेनोलिक और फ्री रेडिकल को ख़त्म करने के लिए विभिन्न रूपों में इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स मौजूद हैं। यह आसानी से बाज़ार में मिल जाता है। इसका उपयोग मिठाई, मीठी चटनी, सलाद, सूप और सब्जियों में डालकर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, चलिए आइए बात कर लेते हैं कद्दू के बीज खाने के 10 बड़े फ़ायदों के बारे में। नंबर वन, खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करे। कद्दू के बीज में नियमित खाने से शरीर में कम घनत्व वाले लिपोप्रोटीन यानी कि एलडीएल या खराब कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद मिलती है। कद्दू के बीज में फाइटोस्टेरॉल होता है जो एलडीएल के स्तर को कम करके एथेरोस्क्लेरोसिस और रक्त में जमने से रोकता है। इसके अलावा इसमें मोनो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड भी पाया जाता है जो एलडीएल के स्तर को कम करने में मदद करता है और रक्त में एचडीएल यानी अच्छा कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। और अपने एलडीएल को कम करने के लिए रोज़ाना भुने हुए कद्दू के दो से चार चम्मच खा सकते हैं। नंबर टू, मधुमेह के रोगी के लिए कद्दू के बीज के फायदे। अध्ययन के अनुसार कद्दू के बीज का मधुमेह पर सकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। एक अध्ययन से पता चलता है कि कद्दू के बीज इंसुलिन को नियमित करता है और तनाव को कम करके मधुमेह की समस्या को रोकता है। इसके अलावा कद्दू के बीज के तेल में फाइटोकेमिकल्स यौगिक पाया जाता है जो डायबिटिक नेफ्रोपैथी को रोकने में मदद करता है। मधुमेह के रोगी नाश्ते के रूप में प्रतिदिन दो बड़े चम्मच भुने हुए कद्दू के बीज का सेवन कर सकते हैं। नंबर थ्री, चिंता को करे दूर। कद्दू के बीज में ट्रिप्टोफैन और अमीनो एसिड पाया जाता है जो चिंता को कम करने में मदद करता है। जब हमारे शरीर में ट्रिप्टोफैन कम होता है तो चिंता, अवसाद और अन्य मूड संबंधित समस्याएं जन्म लेती हैं। इसके अलावा कद्दू के बीज में vitamin B, omega three fatty acid पाया जाता है जो तंत्रिका तंत्र को अधिक कुशलतापूर्वक काम करने में मदद करता है और चिंता को कम करके तंत्रिका तंत्र को शांत करता है।
अगर आप तनाव महसूस करते हैं तो अपने तंत्रिका तंत्र को शांत करने के लिए भुने हुए कद्दू के बीजों का सेवन ज़रूर करें। नंबर फोर, कद्दू के बीज का तेल गठिया से दिलाए छुटकारा। कद्दू के बीज और कद्दू के तेल में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाया जाता है जो गठिया के इलाज में मदद कर सकता है। खासकर यह पुराने ऑस्टियोआर्थराइटिस और रूमेटाइड गठिया में भी लाभदायक होता है। उनके एंटी इन्फ्लेमेटरी और दर्द को दबाने के गुण जोड़ों के दर्द, सूजन को कम करने में मदद करते हैं। गठिया से संबंधित सूजन को कम करने के लिए कद्दू के बीज के तेल से प्रभावित क्षेत्र पर प्रतिदिन दो बार दो मिनट मालिश करें। नंबर फाइव, कद्दू के बीज का उपयोग मूत्राशय के उपचार के लिए। कद्दू के बीज मूत्राशय के कार्य को अच्छा करते हैं और ओवर एक्टिंग ब्लैडर यानी कि अति सक्रिय मूत्राशय को कम करते हैं। यह बड़े प्रोस्टेट के इलाज में भी मदद करते हैं, जिसे पुरस्थ ग्रंथि में अतिवृद्धि के रूप में जाना जाता है। इसके अलावा इसमें मौजूद जस्ता प्रोस्टेट को स्वस्थ रखता है और मूत्र प्रवाह को बेहतर बनाने में मदद करता है और रात के समय अधिक मूत्र प्रवाह को कम करता है। बीपीएच के उपचार के लिए रोजाना एक मुट्ठी भुने हुए कद्दू के बीजों का सेवन करें। नंबर सिक्स, हड्डियों को रखें स्वस्थ। कद्दू के बीज में मैग्नीशियम पाया जाता है जो हड्डियों के स्वास्थ्य में सुधार और ऑस्टियोपोरोसिस को रोकने में मदद करता है। इसके अलावा कद्दू के बीज में फास्फोरस और जिंक पाया जाता है जो ऑस्टियोपोरोसिस के खिलाफ प्राकृतिक सुरक्षा प्रदान करता है। ये खनिज हड्डी के फ्रैक्चर को जोखिम को भी कम करते हैं। नंबर सेवन, कद्दू के बीज महत्वपूर्ण हैं हृदय कार्यों में। कद्दू के बीज में मैग्नीशियम होता है जो आपके दिल के पंपिंग कार्य और रक्त वाहिकाओं को रिलैक्सेशन सहित कई महत्वपूर्ण हृदय कार्यों में मदद करता है। इसके अलावा यह खनिज उच्च रक्तचाप को नियंत्रित करने में मदद करता है और हृदय रोग जैसे हार्ट अटैक और स्ट्रोक को रोकने में मदद करता है। कद्दू के बीज में मौजूद तांबा शरीर की लाल रक्त वाहिकाओं यानी कोशिकाओं को बढ़ाने में मदद करता है और ऑक्सीजन युक्त रक्त के प्रवाह को सुधार करता है। इसके अलावा कद्दू के बीज में पाए जाने वाले स्वस्थ वसा, एंटीऑक्सीडेंट्स, फाइबर दिल के स्वास्थ्य के लिए अच्छे होते हैं। हृदय रोग और स्ट्रोक के खतरे को कम करने के लिए अपने आहार में कद्दू के बीज को जरूर शामिल करें। नंबर एट, कद्दू के बीज का फायदा कीड़ों की समस्या में। कद्दू के बीज में एंटी पैरासिटिक गुण होते हैं जो आंतों में टैपवार्म और पिनवॉर्म और अन्य खतरनाक परजीवी को ख़त्म करने में मदद करते हैं। यह माना जाता है कि बीज वास्तव में कीड़े को नहीं मारते, लेकिन उन्हें शक्तिहीन बनाते हैं। इस प्रकार आंत्र मूवमेंट के दौरान उन्हें आंतों की दीवारों पर चिकप चिपकने से रोकता है।
आंतों के कीड़ों को छुटकारा पाने के लिए कुछ हफ्तों के लिए रोज खाली पेट कद्दू के बीज चबाएं और कीड़ों को बाहर निकालने के लिए बहुत अधिक मात्रा में पानी पिएं। नंबर नाइन, अच्छी नींद में फ़ायदेमंद। कद्दू के बीज में उच्च मात्रा में ट्रिप्टोफैन पाया जाता है, जो एक अमीनो एसिड है जो शरीर सेरोटोनिन में परिवर्तित होता है और फिर यह मेलाटोनिन में परिवर्तित होता है। सेरोटोनिन और मेलाटोनिन रात के समय अच्छी नींद प्रदान करते हैं। इसके अलावा कद्दू के बीज में जस्ता पाया जाता है, जो ट्रिप्टोफैन और सेरोटोनिन में परिवर्तित करने में मस्तिष्क की मदद करता है। अच्छी नींद पाने के लिए रात को सोने से पहले एक घंटे पहले एक गिलास गर्म के दूध के साथ एक बड़ा चम्मच कद्दू के बीज का पाउडर मिलाकर आप सेवन कर सकते हैं। नंबर टेन, कद्दू के बीज बढ़ाएं प्रतिरक्षा प्रणाली। कद्दू के बीज में जस्ता अधिक मात्रा में पाया जाता है, जो हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाने में मदद करते हैं। जस्ते की कमी सर्दी, फ्लू, थकान, कमजोरी, मुहासे, कई अन्य स्वास्थ्य समस्याओं को जन्म देता है। इसके अलावा कद्दू के बीज में एंटीऑक्सीडेंट्स होता है, जो हमारे स्वस्थ और रोग मुक्त शरीर के लिए आवश्यक होता है। इसके बीजों में सेलेनियम भी शामिल है, जो फ्री रेडिकल को रोकने में मदद करता है। अपनी प्रतिरक्षण प्रणाली को मजबूत बनाए रखने, चयापचय में सुधार करने के लिए, ऊर्जा के स्तर को बढ़ाने के लिए एक मुट्ठी बीज के साथ अपने दिन की शुरुआत कर सकते हैं। बात कर लेते हैं कद्दू के बीज खाने के कुछ साइड इफेक्ट यानी नुकसान के बारे में। कद्दू के बीज में अधिक मात्रा में कैलोरी होती है। वज़न कम करने के लिए इसे कम मात्रा में खाएं। बीज में मौजूद स्वस्थ पोषक तत्वों को सुरक्षित रखने के लिए उन्हें कच्चा खाएं। होप आपको ये जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos, bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.